तो गाइस स्वागत है आप सबका आज की इस वीडियो में, यानी कि रॉ रिव्यू वीडियो में, जहां पर आज का रॉ का एपिसोड यहां पर खत्म हो चुका है। मुझे पता है ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लेट हो चुकी है, लेकिन आज का रॉ का एपिसोड मुझे थोड़ा सही लगा, अच्छा लगा, इस वजह से मेरा यहाँ पर वीडियो बनाने का मन भी कर गया। और मैंने आपको कम्युनिटी टैब में बोला भी था कि रॉ की वीडियो आएगी, थोड़ी लेट हो जाएगी, तो इस वजह से इस वीडियो को मैं आप लेके आ रहा हूँ। तो मुझे आज का रॉ का एपिसोड काफ़ी ज़्यादा सही लगा, काफ़ी सारे मैचेज यहाँ पर अनाउंस हुए एलिमिनेशन चेंबर के लिए, Shane मैकमैहन का यहाँ पर हमें रिटर्न देखने मिला, तो काफ़ी सारी चीज़ें हुई हैं आज की रॉ में। तो इस वीडियो में बात करने वाले हैं आज के रॉ के बारे में, उसकी सारी चीज़ों के बारे में, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और लाइक जरूर कर देना। तो गाइस फिर चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पर शो की स्टार्टिंग होती है Adam Pearce के साथ, और यहाँ पर आके वो बताते हैं कि आज की रॉ में यहाँ पर Shane मैकमैहन आने वाले हैं, तो वो उनका रिटर्न अनाउंस करते हैं और Shane मैकमैहन भी यहाँ पर हमें देखने को मिल जाते हैं। तो काफ़ी सरप्राइजिंग था Shane मैकमैहन को देखना, किसी ने शायद एक्सपेक्ट नहीं किया था कि Shane मैकमैहन का रिटर्न होगा और Shane मैकमैहन वहाँ पर हमें देखने को मिल गया। तो यहाँ पर ये इसलिए आए थे क्योंकि ये एलिमिनेशन चेंबर को लेकर काफ़ी बड़ी अनाउंसमेंट करने वाले थे, और यहाँ पर ये अनाउंस कर देते हैं कि ड्रू मैकिंटायर हैं वो अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करेंगे एलिमिनेशन चेंबर मैच के अंदर, और यहाँ पर वो सारे सुपरस्टार को रिवील कर देते हैं जो कि फॉर्मर WWE चैंपियंस हैं, यानी कि Randy Orton, the Miz, Sheamus, Jeff Hardy को साथ ही AJ Styles. तो ये सारे सुपरस्टार होने वाले हैं उस एलिमिनेशन चेंबर मैच के अंदर, और ड्रू मैकिंटायर अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करने वाले हैं वहाँ पर। तो मुझे काफ़ी अंदर सही लगा कि ड्रू मैकिंटायर को एक चेंबर मैच के अंदर डाला गया है, क्योंकि वन ऑन वन मैच भी हो सकता था सीमस के साथ उनका, लेकिन मैं उस मैच के लिए ज़्यादा एक्साइटेड था नहीं, क्योंकि जो ड्रू मैकिंटायर का पूरा साल रहा था, हमने देखा 2020, वो एक फाइटिंग चैंपियन निकल के आए। तो मैं चाह रहा था कि ड्रू मैकिंटायर ने अभी तक एलिमिनेशन चेंबर मैच के अंदर कंप्लीट नहीं करा शायद, तो इस मैच के अंदर भी वो कंप्लीट करें। वन ऑन वन होता तो उतना मुझे लगता है ज़्यादा मज़ा आता नहीं, लेकिन चेंबर के अंदर ड्रू मैकिंटायर अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करेंगे तो उसको देखना काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। और यहाँ पर सुपरस्टार भी कह सकते हैं काफ़ी ज़्यादा सही सुपरस्टार हैं इस मैच के अंदर, तो वो तो देखना होगा कि यहाँ पर इस मैच को कौन जीतता है। इसके बाद मैच हमें देखने को मिलता है वो था AJ Styles versus Jeff Hardy के बीच में, और ये वाला मैच इसीलिए इसीलिए था क्योंकि यहाँ पर Jeff Hardy और AJ Styles दोनों ही होने वाले हैं उस चेंबर मैच के अंदर, तो इस वजह से यहाँ पर इनका मैच कराया गया था। और मैच कह सकते हैं थोड़ा सा लंबा है, WWE ने इस मैच को थोड़ा ज़्यादा खींच दिया, मुझे थोड़ा बोरियत होने लगी थी एक टाइम पे, क्योंकि ये मैच कुछ ज़्यादा ही लंबा खिंच गया था। और लास्ट में आते आते हम देखते हैं यहाँ पर जो Jeff Hardy का लेग है, उनके पैर में फिर से उनकी नी में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, जिस वजह से इस चीज़ का यहाँ पर AJ Styles काफ़ी ज़्यादा फायदा उठाते हैं। और लास्ट में तो हम देखते हैं Jeff Hardy कोशिश करते हैं इस मैच को जीतने की, वो सॉन्टन बॉम्ब लगाते हैं, लेकिन वहाँ से AJ Styles हटे आते हैं और बाद में वो अपना काफ क्रशर लगाते हैं, जिस पे यहाँ पर Jeff Hardy ने कर दिया टैप आउट। तो यहाँ पर AJ Styles की इस मैच में यहाँ पर जीत हो गई। और Jeff Hardy का मैं देख रहा हूँ काफ़ी हफ्तों से उनकी जो बुकिंग है वो कुछ सही हो नहीं रही, क्योंकि लगातार ही वो अपने मैचेस को यहाँ पर हारते जा रहे हैं। तो WWE को यहाँ पर थोड़ा Jeff Hardy के ऊपर भी ध्यान देना चाहिए कि इतने सारे अगर वो मैच हारेंगे तो उनका मोमेंटम तो वैसे ही यहाँ पर गिर रहा है, तो इस चीज़ को लेके बस मैं ये थोड़ी कह सकते हैं WWE से शिकायत है, वरना AJ Styles यहाँ पर जीते तो मुझे यहाँ पर कोई दिक्कत है नहीं है। इसके बाद मैच हमें देखने मिलता है वो तो एक टैग टीम मैच, यानी कि जेवियर वुड्स और यहाँ पर Kofi Kingston फेस कर रहे थे Retribution के T-Bar और Slapjack को। तो जिस तरीके से अभी हम देख ही रहे हैं काफ़ी टाइम से यहाँ पर जो Retribution की नज़रें हैं वो अब यहाँ पर New Day के ऊपर आ चुकी हैं। काफ़ी हफ्तों से हम देख रहे थे जेवियर वुड्स यहाँ पर एक एक मेंबर को फेस कर रहे थे Retribution के, और अब इनका यहाँ पर टैग टीम मैच हमें देखने मिला था। अब इस मैच के लिए मैं ज़्यादा कुछ खास एक्साइटेड तो था नहीं, क्योंकि WWE ने जो Retribution की जो इमेज है स्टार्टिंग में क्या बनाई थी और उसकी क्या हालत हो गई वो तो हम सबको यहाँ पर पता ही है। और इस मैच में भी यहाँ पर हम देखते हैं New Day की जीत हो जाती है। तो ऐसा लग रहा है कि WWE अब कोई कोशिश ही नहीं कर रही है Retribution को लेके, मतलब जो एक टाइम पे उन्होंने इतनी बड़ी हाइप बनाती थी Retribution की, WWE को पूरी वो तबाह कर रहे थे, और अब बस उनका रिकोशे और New Day तक ही उनका मोमेंटम रह गया है। तो ज़्यादा कुछ हुआ नहीं यहाँ पर, New Day की जीत होगा और Retribution के लिए मुझे फिर से बुरा लग रहा है कि एक टाइम पे WWE ने इसको क्या बनाया था और अब इसकी क्या हालत हो गई है। इसके बाद हमें देखने मिलता है Face To Face, यानी कि रिक फ्लेयर यहाँ पर होते हैं और यहाँ पर Lacey Evans आती हैं। बिल्कुल उनका face to face segment announce करके रखा था WWE ने पहले से ही। तो रिक फ्लेयर यहाँ पर आके बताते हैं कि देखो उन्होंने स्टार्टिंग से यहाँ पर वो किसी मतलब किसी को भी यहाँ पर वो झेलते नहीं है, किसी की सुनते नहीं है, किसी वुमेन की तो बिल्कुल नहीं झेलते यहाँ पर वो, चाहे फिर वो उनकी यहाँ पर खुद की बेटी क्यों ना हो। और वो बताते हैं कि वो Lacey Evans को अब ट्रेन कर रहे हैं और तैयार कर रहे हैं कि वो अगली यहाँ पर रॉ वुमेन चैंपियन बने, मतलब उनको उस टाइटल के लिए तैयार किया जा रहा है यहाँ पर। उसके बाद ही हम देखते हैं थोड़ी देर बाद वहाँ पर Charlotte Flair आती हैं और इनके बीच में बहस होती है और रिक फ्लेयर यहाँ पर बताते हैं कि मैंने WWE से यहाँ पर WWE मैनेजमेंट से बात करी है कि अगर यहाँ पर आज के मैच में Lacey Evans ने Charlotte को हरा दिया तो यहाँ पर वो नंबर वन कंटेंडर बन जाएंगे और आस्का के सामने उनको एक मैच मिलेगा। तो इसके बाद इनका मैच हमें देखने मिलता है। मैच भी ज़्यादा ये कुछ खास था नहीं और इस मैच का रिजल्ट हमने देखा जब Charlotte Flair लगातार अटैक करती रहती है Lacey Evans के ऊपर, जो रेफरी जो है वो डिस्क्वालीफाई कर देता है Charlotte Flair को, क्योंकि वो यहाँ पर उनको छोड़ती ही नहीं है। तो इस वजह से यहाँ पर Lacey Evans की जीत हो गई और इनका मैच होने वाला है आस्का के साथ में एलिमिनेशन चेंबर के अंदर, मतलब उस केज के अंदर नहीं, वन ऑन वन मैच होने वाला है रॉ वुमेन चैंपियनशिप के लिए। तो यहाँ पर ये मैच अनाउंस हो गया WWE की तरफ से, ये मैच कंफर्म है। इसके बाद हमें देखने मिलते हैं रेटेड आर सुपरस्टार एज, और एज आके बताते हैं कि अभी तक उन्होंने अपना डिसीजन लिया नहीं है कि वो किस चैंपियन को यहाँ पर फेस करने वाले हैं रेसलमेनिया के अंदर। उन्होंने तीनों ही चैंपियन को कन्फ्रंट तो कर लिया, लेकिन अभी तक वो अपना डिसीजन ले नहीं पा रहे हैं। उसके बाद ही हम देखते हैं थोड़ी देर बाद वहाँ पर मिज आ जाते हैं, उनके साथ जॉन मॉरिसन होते हैं और आज हमें इनके साथ एंजल गार्जा भी देखने मिल गए। तो मिज बताते हैं कि देखो तुम भले ही किसी भी चैंपियन को चैलेंज करो और भले ही तुम चैंपियन भी बन जाओ, लेकिन मेरी नज़रें तुम ही पे हैं, क्योंकि मैं मनी इन द बैंक हूँ, मिस्टर मनी इन the bank हूँ, तो मैं अपना कैश इन कर दूंगा और उसके बाद मैं चैंपियन बन जाऊंगा। तो मिस का हम देख रहे हैं अभी वो काफ़ी टाइम से बस ऐसे ही लगे हुए हैं, जा जाके सबको बता रहे हैं कि उनके पास money in the bank briefcase है और वो कभी भी कैश इन कर सकते हैं, कभी भी चैंपियन बन सकते हैं। तो ज़्यादा कुछ उनके सेगमेंट में था नहीं, लेकिन फिर भी कह सकते हैं एज का प्रोमो था वो यहाँ पर थोड़ा सही था। और बाकी का मेरी एक थोड़ी सी कह सकते हैं शिकायत है WWE से कि WWE ने जो WWE चैंपियनशिप का मैच अनाउंस करा चेंबर के अंदर, वहाँ पर मिस की जगह जॉन मॉरिसन को भी डाला जा सकता था।
उनको भी WWE अगर थोड़ी अपॉर्चुनिटी दे तो काफ़ी ज़्यादा सही होगा, क्योंकि मिस को तो काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटी मिल रही है, पहले से ही उनके पास यहाँ पर ब्रीफ केस है, तो मेरे हिसाब से मिस की जगह वहाँ पर जॉन मॉरिसन को होना चाहिए था, जो कि काफ़ी सारे लोग शायद जॉन मॉरिसन को देखना भी चाहते हैं एक बड़े पुश में, जो कि WWE उनको दे नहीं रही है। लेकिन अब इसके बारे में कर ही कह सकते हैं हम, WWE ने तो ये वाला मैच अनाउंस कर दिया। वैसे कमेंट करके इसके बारे में आप मुझे बताना कि आपको भी लगता है वहाँ पर मिस की जगह जॉन मॉरिसन को होना चाहिए था या फिर नहीं। इसके बाद हमें मैच देखने को मिलता है वो था Damian Priest versus Angel Garza के बीच में, और यहाँ पर ये छोटा सा मैच था, ज़्यादा कुछ था नहीं। रिंग साइड पे हम देखते हैं मिज मॉरिसन होते हैं और साथ ही Damian Priest की साइड से यहाँ पर बैड बनी होती हैं, जो कि हम देखते हैं इस मैच में मिज एंड मॉरिसन काफ़ी ज़्यादा इंटरफेरेंस करते हैं और जो बैड बनी है वो मिज का ब्रीफ केस लेके यहाँ पर रिंग के अंदर फेंक देते हैं। उसके बाद मिज एंड मॉरिसन यहाँ पर आते हैं और इनकी पूरी घमासान हो जाता है, जिस वजह से रेफरी इनको ध्यान देता नहीं है और इस चीज़ का यहाँ पर फायदा उठा लेते हैं Damian Priest, जिसके बाद वो अपना फिनिशर देते हैं और इस मैच को यहाँ पर जीत जाते हैं। तो Damian Priest की मुझे बुकिंग काफ़ी ज़्यादा सही लग रही है, उनका मेन रोस्टर के अंदर अभी डेब्यू हुआ है, तो WWE अभी तो फिलहाल के लिए उनको सही बुक कर रही है। आगे चल के देखते हैं उनका ये वाला मोमेंटम कंटिन्यू रहता है या फिर नहीं। इसके बाद मैच हमें देखने को मिलता है कीथ ली वर्सेस रिडल के बीच में। तो कीथ ली ने आज रिटर्न कर लिया अपना रॉ के अंदर, काफ़ी टाइम से वो आ नहीं रहे थे, लेकिन आज की रॉ में वो हमें देखने को मिल गए और इनके बीच मैच भी हमें काफ़ी अच्छा देखने को मिला, मतलब मज़ा आ गया। ज़्यादा ये लंबा मैच नहीं था तो बोरियत ज़्यादा हुई नहीं, कम टाइम का मैच रखा था तो उसी कम टाइम में इन दोनों सुपरस्टार ने काफ़ी ना अच्छा परफॉर्म किया, अच्छे अच्छे यहाँ पर मूव्स दिए और कीथ ली की फिर से पावर हमें यहाँ पर इस मैच में देखने को मिली। और मैच तो यहाँ पर कीथ ली जीत जाते हैं अपना स्पिरिट बॉम्ब देखिए, लेकिन उसके बाद ही हम देखते हैं पीछे से अटैक कर देते हैं यहाँ पर बॉबी लेस्ली, वो कीथ ली को भी मारते हैं और साथ ही रिडल को भी मारते हैं। और कीथ ली को यहाँ पर उन्होंने रिंग के अंदर जो चोक स्लैम टाइप का दिया था वो तो देख के मज़ा ही आ गया, और उसके बाद स्टील स्टेप भी उनके मार दी थी। तो मतलब जो बॉबी लेस्ली का भी जो मोमेंटम चल रहा है ना काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है, एक अलग ही डोमिनेटर काफ़ी बड़े सुपरस्टार के तौर पर दिख रहे हैं। और बिल्कुल यहाँ पर इनका जो मैच है वो WWE ने कंफर्म कर दिया है Elimination Chamber के लिए, जहाँ पर ये अपनी चैंपियनशिप को डिफेंड करने वाले हैं रिडल और कीथ ली के सामने। तो एक ट्रिपल थ्रेट मैच यहाँ पर अनाउंस हो गया है, अब देखते हैं वहाँ पर बॉबी लेस्ली अपनी चैंपियनशिप को बचा पाते हैं या फिर नहीं। इसके बाद मैच हमें देखने को मिलता है लाना वर्सेस नाया जैक्स का, जो कि ये मैच को होने की उम्मीद हम काफ़ी टाइम से मतलब वेट कर रहे थे इस मैच का, लग रहा था इस ये वाला मैच हमें टीएलसी के अंदर ही देखने को मिल जाएगा, जो कि एक Tables Match था। लेकिन आज के रॉ के एपिसोड में ये मैच हमें देखने को मिला। मैच भी हम देखते हैं इनके बीच में ज़्यादा लंबा चलता नहीं है। जो नाया जैक्स हैं वो एक लेग ड्रॉप देने जाती है नाया जैक्स को रिंग एप्रन के ऊपर, और वहाँ पर तो वो खुद ही गिरे आती हैं, मतलब वो लाना को दे नहीं पाती। और उसके बाद जो इन्होंने चिल्ला चोट करी है, मतलब ऐसा लग गया पता नहीं इनका क्या टूट गया। उसके बाद ये काफ़ी ज़्यादा चिल्लाती हैं और जो पीछे से लाना आती हैं वो यहाँ पर धक्का दे देती हैं नाया जैक्स को टेबल के ऊपर। तो यहाँ पर इस मैच में लाना की जीत हो जाती है। उसके बाद हम देखते हैं पीछे से अटैक कर देती हैं सेना बेजलर नियोमी और लाना के ऊपर। उसके बाद मैच हमें देखने को मिलता है नियोमी वर्सेस सेना बेजलर के बीच में। ये वाला मैच भी ज़्यादा कुछ लंबा चलता नहीं है, यहाँ पर भी जो रिजल्ट है वो निकलता है नियोमी की साइड, जब उन्होंने रोल अप से पिन करके इस मैच को सेना बेजलर को हरा दिया। और अब लग रहा है कि आगे चल के यहाँ पर लाना और नियोमी की अपॉर्चुनिटी मिल सकती है विमेंस टैग टीम चैंपियनशिप के लिए, क्योंकि आज दोनों यहाँ पर चैंपियंस की हार हो गई। तो आगे चल के देखते हैं WWE इस मैच को भी यहाँ पर ऑफिशियल कब करती है। और इसके बाद हमें देखने मिलता है शो का मेन इवेंट, जो कि था यहाँ पर Randy Orton versus Drew McIntyre के बीच में, जो कि पहले से अनाउंस था।
तो फिर से कह सकते हैं काफ़ी बार, काफ़ी मतलब बहुत ही बार हम इनका मैच देख चुके हैं और जब जब ये दोनों सुपरस्टार सामने आते हैं तो अच्छा मैच तो यहाँ पर ये दे ही देते हैं। और एक टाइम पे हम देखते हैं यहाँ पर सीमस भी आते हैं रिंग साइड पे, जो कि लग रहा था यहाँ पर अटैक करेंगे ड्रू मैकेंटायर के ऊपर, वो भी रिंग साइड बैठ के इस मैच को यहाँ पर देख रहे होते हैं। और जो इस मैच का रिजल्ट है वो भी यहाँ पर डिस्क्वालिफिकेशन में निकल जाता है, जब यहाँ पर हम देखते हैं जो सीमस है वो ब्रोक किक लगा देते हैं यहाँ पर रैंडी ऑर्टन में और पीछे से ड्रू मैकेंटायर फिर एक क्लेमोर लगा देते हैं सीमस के ऊपर। तो इस तरीके से यहाँ पर आज की रॉ की एंडिंग हो गई। तो एंडिंग कह सकते हैं थोड़ी यहाँ पर फीकी सी हमें नजर आई, मतलब फीकी सी एंडिंग हुई, क्योंकि यहाँ पर हम काफ़ी कुछ एक्सपेक्ट कर रहे थे। फील्ड का तो मैं एक्सपेक्ट कर नहीं रहा था कि आज की रॉ में फील्ड आएंगे, मुझे तो लग रहा है वो एलिमिनेशन चेंबर में आएंगे, लेकिन एलेक्सा ब्लिस का लग रहा था शायद वो यहाँ पर आ सकते हैं, लेकिन आज फील्ड एलेक्सा ब्लिस कोई भी हमें देखने को मिला नहीं। तो इस तरीके से आज की रॉ की एंडिंग हुई। तो थोड़ी सी एंडिंग ही मुझे थोड़ी ख़राब लगी, वरना जो रॉ का एपिसोड था वो मुझे आज सही लगा। कमेंट करके बताना कि आपको आज का रॉ का एपिसोड कैसा लगा, एलिमिनेशन चेंबर मैच के बारे में आपका क्या कहना है और जो भी कहना है इसके बारे में, मैचेस के बारे में नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। साथ ही गाइस इस वीडियो को लाइक के बिना कहीं नहीं आना, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना और साथ ही शेयर भी कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो भी चैनल पर नया पहली बार वीडियो देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही उस बेल आइकन को दबा लेना जिससे आपको आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो आज फिर तब तक के लिए ध्यान रखें अपना, अपने परिवार का। तब तक के लिए मैं कहता हूँ गुड बाय।